था शुरू लेसन से। पिछले हफ्ता जो रिवाइज कराया था हमने, वो एक से चार लेसन तक हुआ था, ठीक है। अब आज जो Revision लेसन है वो है पांचवा सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन्स के एतबार से इसमें की दो किस्में हैं। किसके एतबार से? जिन्स। जिन्स कहते हैं जेंडर को, यानी मैस्कुलिन एंड फेमिनिन, ठीक है। जेंडर को जिन्स कहते हैं। जिन्स के एतबार से इस्म की यानी नाउन की दो किस्में हैं। पहला जो है मुज़क्कर और दूसरा मुअन्नस। मुज़क्कर को मैस्कुलिन कहते हैं और मुअन्नस को फेमिनिन कहते हैं। बहुत आसान आसान है। मुज़क्कर की तारीफ, मुज़क्कर वो इस्म है जिसमें तानीस की कोई अलामत ना पाई जाती हो। मुज़क्कर का डेफिनेशन है कि मुज़क्कर वो इस्म है जिसमें तानीस की यानी मुअन्नस होने की कोई भी अलामत ना पाई जाती हो, ठीक है। यानी मुअन्नस की अलामत का ना पाया जाना ही मुज़क्कर की अलामत है, ठीक है। जैसे इसको घेर देते हैं, जैसे रजुलुन मर्द, फरसुन घोड़ा, किताबुन किताब। इन तीनों नाम में आप अगर गौर करेंगे तो मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है, तानीस की कोई भी अलामत नहीं है। तो सबसे पहले तानीस की अलामत को जहन में रखना होगा, हालांकि आगे आ रहा है। तानीस की तीन अलामतें हैं, गोलता है और अलिफ मकसूरा है और अलिफ ममदूदा है। रजुलुन के अंदर ना तो गोलता पाया जा रहा है, ऐसे ही फरसुन में, ऐसे ही किताबुन में, इन तीनों नाउन में ना तो गोलता पाया जा रहा है और ना ही अलिफ मकसूरा और ना ही अलिफ ममदूदा, ठीक है। तो इन तीन अलामतों से खाली होना, तानीस की तीन अलामतों से या तानीस की जो भी अलामतें हो सकती हैं, हैं या हो सकती हैं, उन तमाम अलामतों से खाली होना ही मुज़क्कर की अलामत है, मैस्कुलिन होने की अलामत है। <clears throat> उसके बाद है मुअन्नस। मुअन्नस की तारीफ, मुअन्नस वो इस्म है जिसमें तानीस की कोई अलामत पाई जाती हो। मुअन्नस वो इस्म है जिसमें तानीस की कोई अलामत पाई जाती हो। तानीस की जो अलामतें हैं, चंद जो अलामतें हैं, दो तीन, उनमें से कोई एक भी पाया जाएगा तो मुअन्नस होगा। जैसे तलहतुन, तलहतुन में गोलता है, ठीक है, तो ये मुअन्नस नाउन है। उसके बाद है तानीस की तीन अलामतें हैं। तानीस की जो अलामत है वो तीन है, याद रखेंगे, तानीस की अलामतें तीन हैं। नंबर एक गोलता, इसको ताए मुदव्वरा भी कहते हैं। मुदव्वरा के माना होते हैं गोल। गोलता ये तानीस की पहली अलामत है। जैसे तलहतुन और कलंसुवतुन, इन दोनों के आखिर में गोलता एडेड है, लगा हुआ है, तो ये इस बात की अलामत है कि ये मुअन्नस होंगे।
उसके बाद नंबर दो में है अलिफ मकसूरा। अलिफ मकसूरा भी मुअन्नस की अलामत है, तानीस की अलामत है, जैसे सुगरा और कुबरा। लेकिन याद रखेंगे अलिफ मकसूरा को आप तलाशेंगे, सोचेंगे कि अलिफ की शक्ल में तो नहीं मिलेगा। अलिफ मकसूरा बशक्ले खड़ा ज़बर होता है, या के ऊपर बशक्ले खड़ा ज़बर होता है, या के ऊपर खड़ा ज़बर की शक्ल में अलिफ मकसूरा होता है, ठीक है। अलिफ मकसूरा की जो तारीफ़ है वो नीचे दिया हुआ है हाशिया में। हाशिया कहते हैं मार्जिन, मार्जिन, ठीक है, हाँ इंग्लिश में मार्जिन कहते हैं उसको। तो अलिफ मकसूरा वो अलिफ है जो खींच कर ना पढ़ा जाए, और अलिफ ममदूदा वो अलिफ है जो खींच कर पढ़ा जाए, एक दूसरे को उल्टा है। मकसूरा यानी कसर किया हुआ, ना खींचा हुआ, ठीक है, और ममदूदा यानी खींचा हुआ। तो अलिफ मकसूरा जैसे सुगरा और कुबरा, सुगरा और कुबरा के आखिर में जो खड़ा ज़बर है ये अलिफ मकसूरा है, क्योंकि मैंने बताया अलिफ मकसूरा अलिफ की शक्ल में नहीं होगा बल्कि खड़ा ज़बर की शक्ल में होगा। नंबर तीन, तानीस की जो तीसरी अलामत है अलिफ ममदूदा है। ममदूदा के माना खींचा हुआ, यानी खींच कर पढ़ा पढ़ी जाने वाली अलिफ। जैसे हमराऊ, हमराऊ में जो रा है, ठीक है, अलिफ से पहले ज़बर है, इसको अलिफ मद्दा कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही बैजाऊ में जो अलिफ है उससे पहले ज़बर है, तो अलिफ माकबल ज़बर जो होता है, अलिफ माकबल फतह जो होता है, उसको अलिफ मद्दा कहते हैं, ठीक है। और मद्दा से ही बना है ममदूदा। तो अलिफ ममदूदा में क्या होगा, अलिफ मद्दा पाया जाएगा। जैसे हमराऊ और बैजाऊ, इसको सुगरा और कुबरा के मुकाबले में थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। सुगरा में सुगरा कुबरा, ठीक है, लेकिन जब हमराऊ पढ़ेंगे, हमराऊ बैजाऊ, थोड़ा खींचेंगे उसके मुकाबले में, अलिफ मकसूरा के मुकाबले में। और अलामत पाए जाने के एतबार से मुअन्नस की तीन किस्में हैं, मुअन्नस की दो किस्में। अलामत, अलामत कहते हैं सिंबल को। अलामत पाए जाने के एतबार से मुअन्नस की दो किस्में हैं, मुअन्नस क़यासी और मुअन्नस समाई, ठीक है। क़यासी यानी जो कायदे से बने, और समाई जिसका कोई कायदा ना हो बल्कि हम सुनकर उसको मुअन्नस मानते हों, ठीक है। मुअन्नस क़यासी, मुअन्नस क़यासी वो है, वो मुअन्नस है जिसमें तानीस की अलामत लफ्ज़ों में मौजूद हो, ठीक है। मुअन्नस क़यासी वो मुअन्नस है जिसमें तानीस की जो अलामत है वो लफ्ज़ों में मौजूद हो, यानी लिखा हुआ हो, दिख रहा हो। जैसे तलहतुन में गोल ता आखिर में है, ये मुअन्नस की अलामत लफ्ज़ों में है, ठीक है। ऐसे ही सुगरा, ये मुअन्नस की अलामत अलिफ मकसूरा लफ्ज़ों में लिखा हुआ है, दिख रहा है। ऐसे ही हमराऊ में जो अलिफ मद्दा है जिसकी वजह से हमराऊ को खींच रहे हैं, वो लफ्ज़ों में लिखा हुआ है। तो मुअन्नस क़यासी की तारीफ़ है कि मुअन्नस क़यासी वो है जिसमें तानीस की अलामत लफ्ज़ों में मौजूद हो, जैसे तलहतुन, सुगरा और हमराऊ। उसके बाद है मुअन्नस समाई। समा के माना होता है सुनना, ठीक है, यानी जिसका ताल्लुक, जिसको मुअन्नस मानने का ताल्लुक जो है सुनना है, ठीक है। मुअन्नस समाई वो है जिसमें लफ्ज़ों में तानीस की अलामत मौजूद ना हो, बिल्कुल उसके बरअक्स, मुअन्नस क़यासी के बरअक्स यानी उल्टा। मुअन्नस क़यासी में क्या था? वो है जिसमें तानीस की अलामत लफ्ज़ों में मौजूद हो, और मुअन्नस समाई में क्या है? उसी का उल्टा, जिसमें लफ्ज़ों में तानीस की अलामत मौजूद ना हो, मगर जब लफ्ज़ों में तानीस की अलामत मौजूद नहीं होगी तो फिर डिपेंड होगा कि हम अहले ज़बान को इस इस लफ्ज़ को किस तरह बोलते हुए सुना है, अहले ज़बान के ज़रिए से हम किस तरह बोलते हुए सुना है, ठीक है, तो हम उनको फॉलो करेंगे। मुअन्नस समाई वो है जिसमें लफ्ज़ों में तानीस की अलामत मौजूद ना हो, मगर अहले ज़बान, अब अहले ज़बान कौन होंगे? हम लोग थोड़ी ना हो सकते हैं, अहले ज़बान अहले अरब होंगे, ठीक है, अहले अरब होंगे। अहले ज़बान, अहले के माना होता है वाला, ज़बान के माना ज़बान, लैंग्वेज, ठीक है। तो अहले ज़बान कौन होगा? अरबी का अहले ज़बान कौन होगा? अरब लोग होंगे, ठीक है। उसको मुअन्नस मानते हो। मुअन्नस समाई वो है जिसमें लफ्ज़ों में तानीस की अलामत मौजूद ना हो, मगर अहले ज़बान उसको मुअन्नस मानते हों। जैसे अर्जुन, अर्जुन के माने ज़मीन, शमसुन, शमसुन के माने सूरज। इन दोनों में लफ्ज़ों में तानीस की कोई अलामत मौजूद है? लफ्ज़ों में अर्जुन के अंदर और शमसुन के अंदर लफ्ज़ों में तानीस की कोई अलामत दिख रही है? ना तो गोलता दिख रहा है, ना अलिफ मकसूरा, ना अलिफ ममदूदा, ठीक है। फिर हम इसे मुअन्नस क्यों मानते हैं? इसलिए मानते हैं कि हमने अहले ज़बान को ऐसा ही बोलते हुए सुना है, अहले ज़बान ने इसे मुअन्नस माना है, ठीक है। तो हम उनसे सुन सुना कर हम तक जो पहुंचा है, तो सुनने के ज़रिए से हमें ये पता चला कि ये अर्जुन और शमसुन मुअन्नस है, तो सुनने को समा कहते हैं, तो मुअन्नस समाई, मुअन्नस समाई उसे कहेंगे जिसमें लफ्ज़ों में तानीस की अलामत मौजूद ना हो, मगर अहले ज़बान उसको मुअन्नस मानते हो। जैसे अर्जुन ज़मीन, शमसुन सूरज, ये दोनों मुअन्नस समाई है, क़यासी नहीं है। इसके बाद चंद मुअन्नस समाई ये है, समाई जिसे हम अहले ज़बान से सुनकर मुअन्नस माने हों। नंबर एक, वो तमाम अस्मा, अस्मा इसमें की जमा है, वो तमाम अस्मा जो मुअन्नस के नाम हो। मुअन्नस के जितने भी नाम हैं वो क्या कहलाएंगे? वो कौन से मुअन्नस है? मुअन्नस समाई है। जैसे मरियम, मरियम औरत का नाम है, ठीक है, तो ये क्या है? मुअन्नस समाई है। मरियम, लफ्ज़ मरियम अरबी में मुअन्नस समाई है, ठीक है।
नंबर दो में है वो तमाम अस्मा, यानी वो तमाम नॉन्स जो औरतों के लिए ख़ास हो, ऐसे तमाम नाम जो औरतों के लिए ख़ास हो, स्पेसिफिक हो, स्पेसिफाइड हो, उन तमाम को हम क्या कहेंगे, क्या मानेंगे? उन तमाम को हम मुअन्नस समाई की कैटेगरी मानेंगे, ठीक है। जैसे उम्मुन, उम्मुन की माना होता है मदर, माँ, ठीक है। किसी शहर या कबीला के नाम हो, चंद मुअन्नस समाई ये हैं, वो तमाम अस्मा जो मुअन्नस के नाम हो, जैसे मरियम, मरियम मुअन्नस का ही नाम है। नंबर दो, वो तमाम अस्मा जो औरतों के लिए ख़ास हो, जैसे उम्मुन और उख्तुन। उम्मुन के माना होंगे माँ और उख्तुन के माना होंगे बहन। नंबर तीन, वो तमाम अस्मा जो किसी शहर या कबीला के नाम हो, जैसे शाम ये मुल्क का नाम है और मिस्र शहर का नाम है और कुरैश कबीला का नाम है, ठीक है।
आई हूँ।
तो क्या हुआ जी? उसके बाद नंबर चार में है इंसान के, नंबर चार में है इंसान के जो आज़ा यानी पार्ट्स ऑफ बॉडी डबल हैं, डबल डबल है। डबल डबल क्या है? हाथ डबल है, आंख डबल है, कान डबल है, ठीक है। ऐसे जो भी पार्ट्स हैं, पार्ट्स ऑफ बॉडी है, आज़ा हैं, उन पर दलालत करने वाले अस्मा, ऐसे जो भी आज़ा है जो डबल हैं, उनको बतलाने वाले जो नाम हैं, जैसे यदुन, यदुन के माना हाथ, तो हाथ तो एक नहीं होता है, डबल होता है। आइनुन, आइनुन के माना आंख, आंख भी डबल होता है वगैरह। तो ये ऐसे पार्ट्स ऑफ बॉडी जो डबल डबल हैं वो मुअन्नस समाई होंगे, मुअन्नस समाई होंगे। जैसे यदुन, कोई अगर पूछ ले कि हाथ की अरबी क्या है, यदुन है, यदुन मुअन्नस समाई है या फिर क़यासी है, तो फिर आपको बस ये बात ध्यान में रखना है कि इंसान के पार्ट्स ऑफ बॉडी में से जो पार्ट्स डबल हैं, ठीक है, वो पार्ट्स, उन पार्ट्स का नाम जो है वो मुअन्नस समाई है, याद रखेंगे। मगर अब मगर से एक्सेप्शनल केस बता रहे हैं, एक्सेप्शनल केस, ठीक है, यानी अपवाद जिसे बोलते हैं, उर्दू में इस्तिस्ना बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश में एक्सेप्शन बोलते हैं। मगर सुदगुन, सुदगुन के माना होते हैं कनपट्टी, मगर सुदगुन कनपट्टी, मिरफकुन कोहनी, हाजिबुन भवें, आंख के ऊपर जो होता है भाव, हाजिबुन भवें, और खद्दुन गाल, मुअन्नस नहीं है, ठीक है। सुदगुन कनपट्टी, कनपट्टी भी दो होता है, मिरफकुन कोहनी, कोहनी भी दो होता है, हाजिबुन भवे ये भी दो होता है, ठीक है, और खद्दुन, खद्दुन के माना गाल, ये भी दो होता है। ये दो पर दलालत तो कर रहे हैं, ऐसे पार्ट्स हैं जो डबल हैं ये सब, ये चारों, मगर ये एक्सेप्शनल केस है कि ये मुअन्नस समाई नहीं है, मुअन्नस समाई नहीं बल्कि मुअन्नस नहीं है, ठीक है। मगर सुदगुन यानी कनपट्टी, मिरफकुन कोहनी, हाजिबुन भवे और खद्दुन गाल मुअन्नस नहीं है, ठीक है। ये लेसन हो गया, आगे चलते हैं। छठा लेसन बहुत आसान है, तायीन और अदम तायीन। तायीन और अदम तायीन के माना होंगे मुतय्यन होने और मुतय्यन ना होने। तायीन के माना मुतय्यन होने और अदम तायीन के माना होंगे मुतय्यन ना होने, ठीक है। तायीन और अदम तायीन के एतबार से, के हिसाब से इस्म की दो किस्में हैं, मारफा और नकीरा। जानते हैं मारफा को कहते हैं प्रॉपर और नकीरा को कहते हैं कॉमन। तो मारफा में क्या होता है? तायीन होता है, मुतअय्यन होता है। और नकीरा में क्या होता है? कॉमन में अदम तायीन होता है, यानी मुतअय्यन नहीं होता है, एक दूसरे का उल्टा है। मारफा प्रॉपर, प्रॉपर के माना तायीन, मुतअय्यन होना, ठीक है, और अदम तायीन मुतअय्यन ना होना। जो कॉमन होगा वो मुतअय्यन नहीं होगा, फिक्स नहीं होगा, ठीक है। मारफा जो है यानी प्रॉपर नॉन, वो इसमें है, मारफा वो इसमें है जो मुतय्यन चीज पर दलालत करे, मुतय्यन चीज को बतलाए, उसे मारफा यानी प्रॉपर कहेंगे, ठीक है। ये कितने हैं? ये सात चीजें हैं। मारफा जो है सात हैं। सबसे पहला जो है मारफा, मारफा की कैटेगरी में वो है ज़मीरे यानी प्रोनाउंस, जमा है ज़मीर की जमा ज़मीरे, प्रोनाउंस, ठीक है। जैसे हुआ है, अंता है, अना है, ये सब क्या है? ज़मीरें हैं, ज़मीर है, प्रोनाउंस है, ठीक है। तो ये किसकी कैटेगरी में आता है? ये मारफा की कैटेगरी में आता है। उसके बाद नंबर दो में है आलाम। आलाम होता है अलम की जमा, आलम कहते हैं खास नाम को, ठीक है, ब्रैकेट में लिखा हुआ है नाम।
आलाम यानी नाम, जैसे जैद, जैद ख़ास आदमी का नाम है और दिल्ली ख़ास जगह का नाम है, तो ख़ास नाम बता जिसके ज़रिए से बताया जाता है, ख़ास नाम जो बताया जाता है तो उसको टर्म में आलम या आलाम कहते हैं, उर्दू में भी और अरबी में भी। उर्दू नहव भी जब पढ़िएगा, जो उर्दू लैंग्वेज सीखने के लिए जब नहव पढ़िएगा तो उसमें भी ये चीज़, ये बातें मिलेगी वगैरह, ठीक है। ज़ैद, दिल्ली वगैरह पहले में भी वगैरह था। नंबर तीन जो है मारफा की किस्मों में से वो है अस्माए इशारा। अस्माए इशारा किसे कहते हैं? अस्मा इस्म की जमा, इशारा इश, इशारा करने को कहते हैं, यानी डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, इशारा करने को डेमोन्स्ट्रेट करना कहते हैं, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जैसे हाजा और जालिका, हाजा जालिका के ज़रिए से हम क्या करते हैं, किसी भी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं, तो इसे अस्मा इशारा कहेंगे। और ये मारफा की किस्मों में से है, याद रखेंगे। ज़मीर हो, आलाम हो, अस्मा इशारा हो, ये मारफा की किस्म है, ठीक है। नंबर चार जो है अस्माए मौसूला। अस्माए मौसूला को रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं, रिलेटिव प्रोनाउन जैसे अल्लज़ी और अल्लती, याद रखेंगे। पहले वाला जो है अल्लज़ी, इसका तर्जमा होगा वो जो के, सिंपली तर्जमा होगा वो जो के, या फिर वो एक मर्द जो के, चूंकि मुज़क्कर है तो मुज़क्कर को बताने के लिए मर्द तर्जमे में क्लियर करके, वाज़ेह करके समझा रहा हूँ कि अल्लज़ी वो जो के सिंपली तर्जमा होगा, या फिर वो एक मर्द जो के, और अल्लती सिंपली तर्जमा होगा वो जो के, या फिर वो एक औरत जो के, ठीक है, वगैरह। ये जो अस्माए मौसूला है, रिलेटिव प्रोनाउन है, अल्लज़ी और अल्लती, ये भी मारफा की किस्म है। नंबर पाँच जो है मुअर्रफ बिल्लाम, ये एक टर्म है। मुअर्रफ के माना होंगे मुअर्रफ बिल्लाम, इसमें दो दो हिस्सा है, मुअर्रफ और बिल्लाम। मुअर्रफ के माना मारफा बनाया गया हो, और बिल्लाम के माना बाई लाम यानी लाम के जरिए, ठीक है। पहले नगीरा था, उस पे अलिफ लाम दाखिल कर दिया या लाम दाखिल कर दिया और मारफा बना दिया, तो उसको टर्म में मुअर्रफ बिल्लाम कहेंगे। जो पहले प्रॉपर कॉमन नॉन था यानी नकीरा था, उस पे अलिफ लाम दाखिल करके हम अलिफ लाम के जरिए से मारफा बनाए हैं तो मुअर्रफ बिल्लाम कहलाएगा टर्म में। मुअर्रफ बिल्लाम यानी वो नकीरा, वो नकीरा, नकीरा यानी कॉमन नॉन, वो नकीरा जिसको अलिफ लाम के जरिए से मारफा बनाया गया हो। मारफा तो कई तरह से बनता है, लेकिन सभी मारफा को हम मुअर्रफ बिल्लाम नहीं कह सकते। जो मा, जो मारफा अलिफ लाम के जरिए से बनाया गया होगा उसी को मुअर्रफ बिल्लाम कहेंगे। जैसे अर्रजुलु, अर्रजुलु स्पेसिफिक पर्सन, ठीक है, स्पेसिफिक मैन, स्पेसिफाइड मैन, ठीक है। पहले क्या था, जब कॉमन था तो नकीरा था तो रजुलुन यानी कोई भी, कोई भी आदमी, कोई भी मर्द।
अ पर्सन और एनी पर्सन, लेकिन अर्रजुल हो गया तो स्पेसिफाइड पर्सन हो गया, ख़ास आदमी हो गया, ठीक है। तो ये जो ख़ास का माना जो आया यानी अलिफ लाम के ज़रिए से हुआ, इसीलिए इसका नाम अब क्या होगा, मुअर्रफ बिल्लाम होगा। नंबर छः में है हर वो इस्म, हर वो इस्म, पांच के पांच कैटेगरी तो पढ़ लिया मारफा की, मारफा के अकसाम में से, टाइप से में से पहला जो था ज़मीरे यानी प्रोनाउंस, दूसरा आलाम यानी नाउन्स, और तीसरा अस्मा इशारा यानी डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, और चौथा अस्मा मौसूला यानी रिलेटिव प्रोनाउन, और पांचवा मुअर्रफ बिल्लाम यानी ऐसा नकरा जिसको अलिफ लाम के ज़रिए से मारफा बनाया गया हो, ठीक है। और छठा जो है इसके अलावा हर वो इस्म, कोई भी इस्म हो, हर वो इस्म जो मज़कूरा बाला, मज़कूरा बाला का तर्जमा हो, इंग्लिश तर्जमा होगा एबव मेंशन्ड, ठीक है। ऊपर जो अभी पांच को जिक्र किया गया है, मज़कूरा के माना मेंशन्ड और बाला के माना ऊपर एबव, ठीक है। अभी अभी जो पांच जिक्र किया गया है ऊपर, पांच किस्मों में से किसी भी एक की तरफ मुज़ाफ होगा, ठीक है, तो वो छठी किस्म बनेगी मारफा की, ठीक है। मारफा की पहली किस्म ज़मीर, दूसरी आलाम, तीसरी अस्मा इशारा, चौथी अस्मा मौसूला, पांचवी मुअर्रफ बिल्लाम, ठीक है। और छठी जो है हर वो इस्म जो इन पांचों में से किसी एक की तरफ मुज़ाफ हो। अब सभी की मिसाल एकदम ध्यान से सुने। किताबुहु, ठीक है, मारफा की पहली किस्म क्या थी? मारफा, मारफा की पहली किस्म ज़मीर थी, ज़मीर की तरफ मुज़ाफ हुआ किताब, ठीक है। तो ये किताब क्या होगा? मारफा होगा, ठीक है, क्योंकि इनमें से किसी एक की तरफ मुज़ाफ है ये किताब, तो किताब मारफा होगा। उसके बाद कलमु सईदिन, कलमु सईदिन मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है, तो सईद जो है आलाम यानी ख़ास नाम है, पर्सन के ख़ास नेम है, ठीक है। तो सईद की तरफ मुज़ाफ है कलम, तो ख़ास नाम की तरफ मुज़ाफ होने की वजह से ये कलम भी क्या हो गया, मारफा की किस्म हो गई, छठी किस्म हुई, ठीक है। मारफा की छठी किस्म की को कई मिसालों से समझाया है। तीसरा जो है किताबु हाजा, अस्मा इशारा की मिसाल, अस्मा इशारा की तरफ मुज़ाफ करने की मिसाल, किताबु हाजा, तो ये किताब जो है किसकी तरफ इजाफत कर रहे हैं, हाजा इसमें इशारा की तरफ, ठीक है। इन पांच में से किसी एक की तरफ मुज़ाफ हो रहा है किताब, तो ये किताब भी मारफा की किस्म होगी और मारफा की छठी किस्म होगी। उसके बाद अगला जो है कुर्रासतु अल्लज़ी इंदका, ठीक है, वो कॉपी जो तेरे पास है, ये इस सेंटेंस का हिस्सा है इंदका, लेकिन इससे कोई लेना देना नहीं है, इसको अलग ही रखिए।
ठीक है। तो इसमें देखिए अल्लज़ी जो है चौथा वाला है, चौथा जो फोर्थ कैटेगरी है, फोर्थ टाइप्स है अस्माए मौसूला, रिलेटिव प्रोनाउंस की तरफ कुर्रासतु मुज़ाफ हो रहा है, ठीक है। तो इसी वजह से कुर्रासतु मारफा की छठी किस्म होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये पांचों में से किसी एक की तरफ मुज़ाफ हो रहा है। उसके बाद कमीसुर रजुली, मर्द का, मर्द का कमीज, ठीक है। तो अर्रजुल जो है ये मुअर्रफ बिल्लाम है। मुअर्रफ बिल्लाम की तरफ जब हम कमीज़ को मुज़ाफ बनाया तो ये कमीज़ भी मारफा की किस्म होगी और मारफा की छठी किस्म होगी। बिल्कुल आसान है समझना। जब आप मारफा की पांच किस्मों को समझ लेंगे तो इसकी तरफ कोई भी नॉन मुज़ाफ होगा, ठीक है, इसका कोई भी मुज़ाफ होगा वो मारफा की छठी किस्म कहलाएगी। जी, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं ना है? हाँ, कोई कुछ कहना चाह रहे हैं? अमीन शेख साहब, आपका माइक ओपन है जी। <clears throat> उसके बाद सातवीं जो किस्म है, सातवीं जो किस्म है मारफा की, वो है मारफा बनिदा। मारफा बनिदा यानी मारफा बनाया गया हो, प्रॉपर नॉन बनाया गया हो, निदा के जरिए, बा के माना जरिया बाई, और निदा के माना आवाज लगाना, आवाज लगाने के जरिए से मारफा बनाया गया हो, यानी आवाज लगाने से पहले वो नकीरा यानी कॉमन था, जब आवाज के जरिए से बनाया गया हो, निदा, निदा के माने आवाज लगाना, कॉल करना, बुलाना, ठीक है। तो निदा के जरिए से जिसको मारफा बनाया गया हो, पुकारने के जरिए से, उसे मारफा बनिदा कहेंगे। मारफा बनिदा यानी जो पुकारने की वजह से मुतय्यन हुआ हो, जो पुकारने की वजह से मुतय्यन हुआ हो। पहले था रजुलुन, लेकिन इसके शुरू में या हर्फ निदा, हर्फ निदा, हर्फ के माना हर्फ, निदा के माना आवाज, ठीक है, आवाज वाली हर्फ, हर्फ निदा के माने जिस हर्फ से हम आवाज लगाएं, किसी को पुकारें, ठीक है, उसे हर्फ निदा कहते हैं। तो या के जरिए से रजुल को पुकारा जा रहा है। तो रजुल पहले तो नकिरा था रजुलुन, लेकिन ये मारिफा बनिदा बन गया। क्यों? क्योंकि या के जरिए से उसे पुकारा जा रहा है। जिस तरह से इंग्लिश में बोलते हैं ओ बॉय, ठीक है, उर्दू में कहते हैं ए लड़के इधर सुनो, ए लड़के इधर सुनो, तो वैसे अरबी में या रजुलुन, ए आदमी, ए आदमी सुनो, ठीक है।
तो मारफा बनिदा यानी जो पुकारने की वजह से मुतय्यन हुआ हो उसे मारफा बनिदा कहेंगे, जैसे या रजुलू। उसके बाद नकीरा है, नकीरा यानी कॉमन, वो इसमें है नकीरा जो गैर मुतय्यन, गैर मुतय्यन, ठीक है, गैर मुतय्यन यानी अनस्पेसिफाइड, गैर मुतय्यन यानी अनस्पेसिफाइड चीज पर दलालत करे, गैर मुतय्यन चीज को बतलाए। नकीरा यानी कॉमन वो इसमें है जो गैर मुतय्यन चीज पर दलालत करे, जैसे फरसुन के माना होंगे कोई घोड़ा, ठीक है, अनस्पेसिफाइड हॉर्स, कोई घोड़ा, ठीक है। नोट, मारफा की सात किस्मों के अलावा, मारफा की ये जो सात किस्में हुई, पह-, पहली किस्म हो गई ज़मीर, दूसरी आलाम, तीसरी अस्मा इशारा, चौथी अस्मा मौसूला, पांचवी मुअर्रफ बिल्लाम, छठी हर वो इसमें जो इन पांच में से किसी एक की तरफ मुज़ाफ हो, और सातवीं जो पुकारने की वजह से मारफा बनाया गया हो, ठीक है। इनके अलावा जितने भी अस्मा हैं, जितने भी नॉन्स हैं, वो नकीरा यानी कॉमन नॉन होंगे, ठीक है। प्रॉपर जो है यही सात है, प्रॉपर नॉन है जो है वो यही सात है, ज़मीर, आलाम, अस्मा इशारा, अस्मा मौसूला, मुअर्रफ बिल्लाम, और हर वो इसमें जो इन पांच में से किसी एक की तरफ मुज़ाफ हो, और सातवीं जो किस्म है मारिफा बनिदा यानी जो पुकारने की वजह से मुतय्यन हुआ हो। इन सात के अलावा जितने भी अस्मा हैं, जितने भी नॉन्स हैं अरबी में, वो सारे के सारे कॉमन नॉन कहलाएंगे, अस्माए नकीरा कहलाएंगे। बहुत ही आसान लेसन है ये। कोई सवाल हो तो पूछते जाएं, इनबॉक्स में भी पूछ सकते हैं और फिर रेज हैंड करें। ये तो हो गया छठा। सातवां जो है, थोड़ी सी तवज्जो दे दीजिए, बस कुछ भी नहीं है, क्योंकि आगे जो आ रहा मुनसरिफ गैर मुनसरिफ वगैरह उससे कुछ तो आसान है। सातवीं जो है इम्पोर्टेंट ज़रूर है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, लेकिन बहुत अहमियत है इसका, इस लेसन का। सातवां सबक जो है आखिरी हर्फ की तब्दीली के एतबार से कलमा की दो किस्में हैं, याद रखेंगे। नहव का जो टॉपिक है, नहव जो ट्रीट करता है वो आखिर हर कलिमा के आखिर को ट्रीट करता है, बीच से और शुरू से कोई लेना देना नहीं, ठीक है। उसको सर्फ देखता है या फिर कोई और दूसरी फन भी देखती होगी, लेकिन फन नहव जो है, जो अभी हम पढ़ रहे हैं, ये सिर्फ कलिमा के आखिर आखिरी हर्फ को ट्रीट करता है। उस पर क्या आएगा, ज़बर आएगा, ज़ेर आएगा, पेश आएगा, बस उसी की बहस करता है ये नहव, ठीक है। तो जाहिर है आखिर हर्फ कभी बदलेगा कभी नहीं बदलेगा, तो बदलने को तब्दीली कहेंगे, चेंजिंग कहेंगे। आखिरी हर्फ की तब्दीली के एतबार से बदलाव के हिसाब से, चेंजिंग के हिसाब से कलिमा की दो किस्में हैं। कलिमा की कितनी किस्में हैं? आखिरी हर्फ की तब्दीली के हिसाब से दो किस्में हैं। पहला है मुअरब और दूसरा है मबनी। मुअरब को कहेंगे चेंजेबल नाउन और मबनी को कहेंगे अनचेंजेबल नाउन। बस ये समझाने के लिए इंग्लिश यूज कर रहा हूँ, ठीक है। मुअरब यानी चेंजेबल नाउन और मबनी यानी अनचेंजेबल नाउन, और ये मुअरब और मबनी जो है नाउन की कैटेगरी है, ठीक है। <clears throat> अब मुअरब की तारीफ देखें। मुअरब वो कलमा है जिसका आखिरी हर्फ, मुअरब वो कलमा है जिसका आखिरी हर्फ आमिल के बदलने की सूरत में बदलता रहता हो, आमिल के बदलने की सूरत में बदलता रहता हो। आमिल जैसा आएगा उसी के हिसाब से मुअरब का आखिरी चेंज होगा। अगर आमिल तकाजा करेगा रफ़ा का तो मुअरब के आखिर में रफ़ा होगा यानी पेश होगा। अगर आमिल तकाजा करेगा नसब का यानी ज़बर का तो मुअरब के आखिर में यानी चेंजेबल नाउन के आखिर में नसब आएगा, नसब यानी ज़बर इस्तेमाल होगा। और अगर आमिल तकाजा करेगा ज़ेर का, ठीक है, तो मुअरब के आखिर में ज़ेर ही आएगा, ठीक है। अब आमिल एक टर्म है, आमिल एक टर्म है। आमिल का लफ्जी तर्जमा जो होता है, लुग़वी तर्जमा जो होता है, वो होता है अमल करने वाला, ठीक है। अब ये लफ्ज़ों में क्या अमल करता है उसको देख लीजिए। आमिल वो है जिसकी वजह से मुअरब के आखिर में तब्दीली होती है। याद रखें, मुअरब और मबनी में मुअरब के आखिर में चेंजिंग होती है, मबनी में नहीं होती है। तो मुअरब के आखिर में जो चेंजिंग होती है, जो बदलाव होता है तीन तरह का, ठीक है, यानी रफ़ा नसब जर जो आता है, तो वो आमिल की वजह से आता है। किसकी वजह से आता है? आमिल की वजह से आता है। आमिल ही मैटर करता है कि आमिल अगर रफ़ा वाला है, रफ़ा का तकाजा कर रहा है तो पेश ही देंगे, और नसब तो ज़बर और जर तो ज़ेर, ठीक है। आमिल वो है जिसकी वजह से मुअरब के आखिर में तब्दीली होती हो, तब्दीली होती है यानी चेंजिंग होता हो। उसके बाद एराब है। अभी तक ज़बर ज़ेर पेश पढ़ते हुए आए हैं, ठीक है। एराब जो है आ, शायद कहीं आप पढ़ा होगा कि ज़बर ज़ेर पेश को एराब कहते हैं, लेकिन वो एग्जैक्ट नहीं है। एग्जैक्ट जो है ये है। और बात है कि ज़बर ज़ेर पेश ही आ, समझ लीजिए कि एक, एक तरह से एराब है, लेकिन एराब जो आ, असल में जिस चीज़ को बोला जाता है उसको देखें। एराब क्या है? वो तब्दीली है, वो बदलाव है, वो चेंजिंग है। एराब वो तब्दीली है जो मोरब के आखिरी हर्फ में होती है, ठीक है। एराब वो तब्दीली है, वो चेंजिंग है जो मोरब के आखिरी हर्फ में होती है। पहले फिर आमिल के बदलने से नसब आ गया, फिर आमिल के बदलने तो आमिल की तब्दीली से जो तब्दीली हो रही है, आमिल की वजह से जो तब्दीली हो रही है, उस तब्दीली का नाम है एराब। उस तब्दीली का नाम, उस बदलाव का नाम है एराब, याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद महल एराब, ये बहुत आसान है। एराब अभी समझ लिया। और महल के माना होता है जगह, प्लेस, प्लेस ऑफ एराब, ठीक है। मोरा का आखिरी हर्फ है, एराब लगता कहाँ है? अब यहाँ पे जब आप देखेंगे तो समझ में आ जाएगा, ज़बर ज़ेर पेश जो है आ, उसको हम एज ए एराब देखते हैं, ठीक है। महल एराब यानी एराब के प्लेस, प्लेस ऑफ एराब। मोरब का आखिरी हर्फ है, क्यों? क्योंकि जो तब्दीली होती है वो मोरब के आखिरी हर्फ में होती है, बीच में नहीं हो सकता, शुरू में नहीं हो सकता, क्योंकि नहव बीच से और शुरू से कोई मतलब नहीं रखता, ठीक है। जैसे जैदुन में देख रहे हैं, जा या जबर जई दाल दो पेश दुन, ठीक है। तो आखिर में जो दाल है, दाल दो पेश दुन, बस उसी आखिर वाले हर्फ से ये पूरी पूरा नहव बहस करता है, ठीक है। बाकी या के ऊपर जज़म क्यों है, जा के ऊपर ज़बर क्यों है, उससे नहव को कोई लेना देना नहीं। ये जो फन अभी पढ़ रहे हैं, ये पूरी किताब, ये पार्ट, ये हिस्सा, इसको कोई लेना देना नहीं है कि या पे जज़म क्यों आया और जा पे ज़बर क्यों आया, ठीक है। तो महल्ले एराब मोरब का आखिरी हर्फ है, जैसे जा जैदुन, जैसे जा जैदुन और रअयतु जैदन और मररतु बिज़ैदिन, ठीक है। जा जैदुन, जैद आया, रअयतु जैदन, मैंने जैद को देखा, मररतु बिज़ैदिन, मैं जैद के पास से गुजरा, ठीक है। जा जो है फेल है और फेल लाजिम है और इसको फाइल मिला जैदुन, तो जुमला कंप्लीट हो गया, मुकम्मल हो गया, ठीक है। तो जैदुन फाइल है, फाइल की हालत हालत रफ़ी होती है। तो जा जो है एक ऐसा आमिल है जो क्या कर रहा है कि रफ़ा का तकाजा कर रहा है, ज़बर का तकाजा कर रहा है। यही वजह है कि हम जैदुन को रफ़ा दिया, ठीक है। क्यों? क्योंकि फाइल बना है ये जा का, ठीक है। दूसरा वाला जो रआईतु, इसके अंदर फेल और फाइल दोनों हैं, मैंने देखा, ठीक है, देखना और देखने वाला दोनों पाया गया राइतु के अंदर। और देखा किसको? जैदन, जैद को देखा। तो जो नसब होता है, नसब हालत नसबी जो होता है उस पर क्या होता है? ज़बर होता है। तो ये जो ज़बर आया या नसब आया राइतु की वजह से आया, चूंकि राइतु के अंदर फेल और फाइल दोनों हो चुका है, तो अब जो आएगा फेल और फाइल के बाद जो पार्ट आएगा, जो हिस्सा आएगा, वो क्या होगा? मफूल भी होगा, क्योंकि अभी फेल फाइल मफूल भी, सिंपल स्ट्रक्चर फेल का जो जुमला फेलिया का सिंपल स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, मफूल मुतलक वगैरह की बहस अभी नहीं आई है, ठीक है। और बात है कि लेसन में आ चुका मेन में Revision के हिसाब से इस लेसन पे हम चल रहे हैं। यहाँ पे मफूल मुतलक और दूसरे जो मफूलात हैं, मफूल लहू, मफूल फी, उससे कोई लेना देना भी नहीं है। जुमला फेलिया यानी वर्बल सेंटेंस में अभी सिर्फ क्या हम देखेंगे, फाइल को देखेंगे और मफूल बिही को देखेंगे बस, ठीक है। तो राइतु ज़ैदन में ज़ैदन जो है हालत नस, नसब में है, क्योंकि राइतु तकाजा कर रहा है नसब का, ठीक है, क्योंकि फाइल तो ऑलरेडी बन गया राइतु के अंदर जो तू ज़मीर है, तो अब जो ज़ैदन होगा वो नसब होगा। उसके बाद मररतु, मैं गुजरा, मररतु, इसके अंदर भी फेल और फाइल दोनों है। बा हर्फ जर है यानी प्रीपोजिशन है, ठीक है, और ये हर्फ जर जो है तकाजा कर रहा है इस बात का कि ज़ैद के ऊपर ज़ेर आए, ठीक है। या यहाँ पे देखें, अगर मररतु के बाद बा नहीं आता, बिज़ैदिन में अगर मररतु के बाद बा नहीं आता तो फिर तो ये मफूल भी बन जाता ना, मररतु ज़ैदन हो जाता। लेकिन मररतु के माना होता है मैं गुजरा, तो मैं गुजरने, पास पासिंग के लिए जो अरबी आ रही है मररतु, इसमें गुजरने का जो सेंस हो रहा है, इसके साथ बा सीला लगेगा, बा सीला। अब सीला क्या है, सिंपली एकदम समझ लें, जैसे I am going के बाद टू लगाते हैं, ठीक है, टू, तो टू जो है इंग्लिश का सिला है, ठीक है। इंग्लिश में, इंग्लिश टर्म में क्या कहते हैं मुझे नहीं अभी, रिटर्न होते हैं तो फ्रॉम लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो मरतु के अंदर गुजरने का माना है, इसके बाद ये मरतु में, ये मरतु के अंदर क्या कहते हैं, बा सीला का तकाजा कर रहा है। गुजरने का जो माना है वो गुजरने का सेंस जो है बा सीला का तकाजा कर रहा है, इस वजह से बा आया, और बा क्या है, हर्फ जर है, और हर्फ जर के बाद जो आता है वो क्या होता है, मजरूर होता है। तो मररतु बिज़ैदिन, मैं ज़ैद के पास से गुजरा, बा हर्फ जर की वजह से ज़ैदिन क्या हो जाएगा, मजरूर हो जाएगा। जा ज़ैदुन, ज़ैद आया, राइतु ज़ैदन, मैंने ज़ैद को देखा, मररतु बिज़ैदिन, मैं ज़ैद के पास से गुजरा। इन तीनों जुमलों में ज़ैदुन जो है ये क्या है, मुअरब है, मुअरब। अभी मैंने क्या बताया मुअरब को, चेंजेबल नाउन, यानी जिसका आखिरी हर्फ, जिसके आखिरी हर्फ में तब्दीली हो रही है, एराब की तब्दीली हो रही है, ठीक है। और किसकी वजह से हो रहा है, और जाआ जो है और रअइतु जो है और बा हर्फ जर जो है, हर्फ जर लिखा हुआ है, प्रीपोजिशन कहते हैं इसे, ठीक है। पहले जुमले में जाआ फेल है, जा फेल जो है, पहले जुमले में जा फेल जो है और दूसरे जुमले में राइतु जो फेल है, फेल और फ़ाइल दोनों है, और तीसरे जुमले में सिर्फ़ बा, ये तीनों क्या है? आमिल हैं, आमिल, ठीक है? यानी इसी की वजह से इसके बाद वाला जो नाउन है उस पे एराब आ रहा है, जो भी एराब आ रहा है, इसी की वजह से, जा की वजह से जैदुन पे रफ़ा यानी पेश आया, राइतु की वजह से जैदन पे नसब यानी ज़बर आया, और बा हर्फ जर की वजह से जैदिन के आखिर में ज़ेर आया, ठीक है? और जैद जो है इन तीनों जुमलों में, जैद पर क्या क्या आया है? पहले जुमले में रफ़ा यानी पेश, दूसरे जुमले में नसब यानी ज़बर, और तीसरे जुमले में जर यानी ज़ेर, एराब हैं। ये रफ़ा नसब जर क्या है? एराब है। रफ़ा नसब जर टर्म में एराब कहलाएंगे, ठीक है? और एराब की तारीफ क्या है? एराब जो है तब्दीली का नाम है, ठीक है? तो रफ़ा पहले था, फिर नसब आया, फिर जर आया, तो ये तब्दील चेंजिंग हो रहा है ना, तो इसी चेंजिंग चेंजिंग को तब्दीली कहेंगे, और रफ़ा को और नसब को और जर, ये चेंजिंग के प्रोसेस को एराब कहेंगे। और ये जो रफ़ा और नसब और जर का जो सिंबल है यानी निशान जो है उसको एराब कहेंगे। हो गया क्लियर? और जैद की जो दाल है, जैद के आखिर में जो दाल है वो महल्ले एराब है, प्लेस ऑफ एराब। एराब कहाँ लग रहा है? जैद की दाल पर। जा से कोई मतलब नहीं नहव को, या से कोई मतलब नहीं। जैद के अंदर तीन लेटर यानी तीन हुरूफ है, जा या दाल। तो जा से और या से नहव को कोई लेना देना नहीं, कुछ भी मतलब नहीं, एक फीसद भी मतलब नहीं, ठीक है? सिर्फ दाल से मतलब है। भैया हमको तो दाल से मतलब है, हमको दाल को ट्रीट करना है कि इस पे रफा होगा या नसब होगा या जर होगा, किसकी वजह से होगा? आमिल की वजह से होगा। जा आएगा तो रफा होगा, राइतु आएगा तो नसब होगा, और बाहर पे जर आएगा तो जर आएगा यानी जेर आएगा। कायदा इसमें मोरब के तीन एराब हैं, चेंजेबल नाउन जो हैं इसमें मोरब, ठीक है, इसमें मोरब यानी चेंजेबल नाउन, इसमें मोरब के तीन एराब है। तीन एराब यानी तीन तीन तरह की चेंजिंग उस, उसके अंदर होती है। तीन एराब है। एराब जो है रफा नसब जर के सिंबल का नाम है, और एराब तब्दीली का भी नाम है, ठीक है, चेंजिंग प्रोसेस का भी नाम है। तो इसमें इसमें मोरब के तीन एराब हैं, रफा यानी पेश, नसब यानी ज़बर और जर यानी ज़ेर, ठीक है। रफ़ा नसब जर को बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना कि रफ़ा ज़बर को कहते हैं या पेश को कहते हैं। इतनी बार रिपीट कर चुका हूँ कि इंशाअल्लाह याद हो जाएगा। रफ़ा पेश को, नसब ज़बर को और जर ज़ेर को। जस्ट एक मिनट।
हाँ, रफ़ा पेश को, नसब ज़बर को और जर ज़ेर को, ठीक है। उसके बाद कायदा के दूसरे लाइन में देखें, और जिस इसम पर रफ़ा हो, जिस इसम पर रफ़ा हो उसको टर्म में क्या कहेंगे? उसको टर्म में मरफू कहेंगे। रफ़ा जिस पे हो यानी पेश हो उसको टर्म में मरफू कहेंगे, और जिस पर नसब हो उसको मंसूब कहेंगे, और जिस पर जर यानी ज़ेर हो उसको क्या कहेंगे? मजरूर कहेंगे, ठीक है। रफ़ा जिस पे होगा उसको मरफू, नसब जिस पे होगा उसको मंसूब, और जर जिस पे होगा उसको मजरूर कहेंगे। उसके बाद है मबनी, जो एक हालत में रहता है, अनचेंजेबल नॉन, मबनी, ठीक है। मबनी वो कलीमा है जो हमेशा एक हालत पर रहता हो। मबनी वो कलीमा है जो हमेशा एक हालत पर रहता हो, एक हाल पर रहता हो। हाल, हालत सेम चीज है। मबनी वो कलीमा है जो हमेशा एक हाल पर रहता हो, आमिल के बदलने से उसमें तब्दीली ना आती हो। अगर तब्दीली आ जाए आमिल के बदलने से तो वो तो मोरब हो जाएगा। और मबनी के माने हम जानते हैं जो एक हालत पे रहता है, तो एक हालत पे रहने का क्या मतलब है? आमिल बदलता रहे मगर मबनी को नहीं बदलना, मबनी किसी हालत में नहीं बदलेगा। जैसे जा हाजा, जा हाजा यह आया, उसके बाद राइतु हाजा मैंने इसको देखा, मरतु बिहाजा मैंने, मैं इसके पास से गुजरा। तो इसमें जो हाजा है, हाजा इसमें मबनी है। इसमें क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मोरब और मबनी इसमें की कैटेगरी होती है, इसलिए कह रहा हूँ कि हाजा जो है इसमें मबनी है। क्यों, क्यों इसमें मबनी है? क्योंकि ये ज़मीर है और ज़मीर जो है मबनी होता है। याद रखेंगे, कहीं शायद आगे या पीछे आएगा, अगर आ चुका होगा तो ठीक है, नहीं तो शायद अगला किसी लेसन में आ रहा है। ज़मीर जो होता है वो मबनी होता है, चेंज नहीं होता है, ठीक है, अपनी असली हालत में रहता है। जा फेल है और ये फाइल का तकाजा कर रहा है तो इसका फाइल तो बनेगा हाजा, मगर लफ्जी तौर पर यानी लफ्जों में आप इस पे रफा पे यानी पेश नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि ये मबनियात है, ठीक है। तो हाजा हालत रफ़ी में होगा, मगर इसकी जो एराब होगी वो क्या होगी? एराब तकदीरी होगी, जो हम आखिर में पढ़ाई हुई है, लेकिन अभी उसको रहने दे क्योंकि ये आसान लेसन है, तो आसान ले, लेसन को हार्ड लेसन में मिक्स ना करें तो बेहतर होगा। तकदीर और लफ्जी को उसमें मिलाए। इतना याद रखें कि हाजा पे यहाँ पे रफा नहीं लगाएंगे, पेश नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि हाजा मबनी की कैटेगरी में आता है और मबनी पे एराब नहीं लगता, ठीक है। लेकिन इसकी हालत हालत रफ़ी कहलाएगी। रआयतु हाजा में हाजा क्या है? नसब का तकाजा कर रहा है। राइतु जो है, राइतु नसब का तकाजा कर रहा है, यानी राइतु का जो नीड है वो नसब है, ठीक है, कि इसके बाद जो इसमें आएगा उस पर नसब होगा, लेकिन हाजा मबनी के कैटेगरी में से है तो हम इस पे नसब लिख नहीं सकते, ठीक है, जैसे है वैसे ही रहेगा, no change, unchangeable noun is called मबनी, ठीक है। तो मगर इसकी हालत जो है उसको हम कह सकते हैं कि हालत रफ़ी है, हालत नस्बी है, हालत जर्री है। मररतु बिहाजा, मैं इसके पास से गुजरा, इसमें बा हर्फ जर है और बा हर्फ जर के बाद क्या लगता है, ज़ेर लगता है, लेकिन हम हाजा पे ज़ेर नहीं लगा सकते। मगर इसकी जो हालत है हाजा की, इस आखिरी आखिरी वाले मिसाल में हालत जर्री कहलाएगी, ठीक है। इन मिसालों में, इन तीनों मिसालों में जो हाजा है मबनी है, अनचेंजेबल है, ठीक है, यानी इसमें इसमें कोई चेंजिंग नहीं हुई, आमिल बदलता रहा, जा आया, फिर राइतु आया, फिर मररतु मररतु बी आया, लेकिन हाजा हाजा ही रहा, ठीक है, हाजा जालिका नहीं हुआ। ये शेर याद कर लें, हाजा में कोई चेंजिंग नहीं हुई, जालिका तो किसी भी हाल में नहीं हो सकता। ये शेर याद कर लें, मुअरब आबाशद के गर्दत बार बार। मुअरब वो होता है कि जो घूमे बार बार, गर्दद के माने घूमना। मुअरब वो होता है कि जो घूमे बार बार, मबनी वो है कि जो बरकरार रहे। नीचे तर्जमा लिखा हुआ है, मैं अंदाजे से कर दिया। मुअरब वो कलीमा है, मुअरब क्या है? वो कलीमा है जो बार बार घूमे। बार बार घूमे क्या मतलब? यानी बार बार बदले, आमिल के बदलने से बार बार बदले। जैसे जा ज़ैदुन राइतु ज़ैदन मरतु बिज़ैदिन, ठीक है। और मबनी वो कलीमा है जो एक हाल में रहे, हमेशा एक हाल में रहे। जैसे जा हाजा राइतु हाजा मररतु बिहाजा। जी आज का तीन लेसन हो गया, और अगर इजाज़त हो तो आगे बढ़ेंगे, वरना यही पे एंड करना होगा। अगर कोई सवाल हो तो पूछ लें। कौन है? आसान साहब। जी आसान साहब।
हाँ ये क्या है, थोड़ा सा पीछे रह गया था, अभी चुनाव की ड्यूटी में चला गया था, तो मेरे को यही नहीं मालूम कि ये रिपीट चल रहा है, जैसे अभी जो देखा नहीं मैंने, तो इसमें पाँच छः सात ये वाले लेसन, ये लेसन की रिपीट हुई आज।
जी। हाँ। जी। जी ठीक है, तो आज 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 वाला तो आपका रिपीट हुआ ना लेसन, पहले पढ़ चुके थे ना?
नहीं नहीं, आज का तो पहले क्या हुआ था ये नहीं मालूम मेरे को कुछ भी। ये तो जो अपने पढ़े थे ना पिछली बार में, वही अपने को अच्छा समझ में आया, और भी मतलब इसमें कुछ कमी पेशियां थी वो और दूर हो गई पढ़ने से।
जी जी। हाँ हाँ। जी जी ठीक है, इंशाल्लाह और धीरे धीरे होगा। और कोई? अमीन शेख साहब।
सादिक भाई कुछ भी पूछना हो यहाँ तक में? ये लेसन थोड़ा इम्पोर्टेंट था, सातवां जो है, और इससे पहले जो था मारफा और नकीरा, ये तो बिल्कुल आसान है, इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। बस इसकी छठी किस्म और जो सातवीं किस्म है उसको थोड़ा समझने में थोड़ा सा ध्यान देना है। और उससे पहले जो था मुज़क्कर और मुअन्नस कौन नहीं जानता, हर लैंग्वेज में, उर्दू हो, अरबी हो, इंग्लिश हो, तमाम बेसिक लैंग्वेज में आपको मिलेगी ये सब बातें। तो मुज़क्कर मुअन्नस में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। बस मुअन्नस समाई वगैरह कुछ थोड़ा याद रखना है, और याद रखना है कि इंसान के जो आज़ा यानी पार्ट्स ऑफ बॉडी डबल डबल हैं, ठीक है, वो तमाम के तमाम क्या होते हैं, मुअन्नस समाई होते हैं। मगर क्या कहते हैं, सुदगुन यानी कनपट्टी, और आ, उसके बाद क्या था, मिरफ़कुन यानी कोहनी, और हाजिबुन यानी भवे आँख के ऊपर जो होता है, और खद्दुन यानी गाल, ये दोनों डबल डबल होता है, डबल डबल है, ठीक है, ये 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 भी डबलिंग है, मगर ये क्या कहते हैं एक्सेप्शन है, ये मुअन्नस नहीं है, ठीक है। दो दो पर दलालत कर रहे हैं ये, कनपट्टी जो होता है दो होता है, कोहनी दो होता है, और हाजिबुन भवे दो होती है, और गाल दो होता है, मगर ये मुअन्नस नहीं है, ये एक्सेप्शन है, इस्तिस्ना है, एक्सेप्शन केस है, ठीक है। साढ़े दस हो गया है, इसलिए कि आगे चलने से कोई फ़ायदा नहीं, मुझे अंदाज़ा हो चुका है आगे अगर जाएंगे तो बचेंगे नहीं लोग। ठीक है, शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।